मैं पत्नियों के लिए बना रही हूँ। अगर आपके पति आपको म्यूचुअल divorce मतलब आपसी सहमति वाला तलाक जो दस दिन में ही मिल जाता है, नहीं दे रहे हैं तो आपने मन बना लिया है कि आप एक तरफा तलाक का केस अपने पति पर डालेंगी या आप एक तरफा तलाक का केस अपने पति पर डाल चुकी हैं, यानी केस चल रहा है तो एक अच्छी खबर यह है कि जहाँ सालों साल लग जाते थे इसका फैसला आने में तो अब कितने साल में इसका फैसला आ जाएगा, करेंगे इसी बारे में बात। आप पत्नी हैं, सबसे पहले तो यह समझ लें कि एक तरफा तलाक आप लेने की सोच रही हैं तो ऐसा नहीं है कि आपके पति तंबाकू खाते हैं, गुटखा खाते हैं, शराब पीते हैं तो आप एक तरफा तलाक ले लें का केस उन पर डाल दें और आपको तलाक मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। एक तरफा तलाक लेने के लिए सरकार ने अपने आधार बना रखे हैं, आप उनको पहले ध्यान से समझिए। अगर आपके पति का चरित्र अच्छा नहीं है, मतलब वो चरित्रहीन है। दूसरा, आपके पति क्रूरता दिखाता है, मतलब आपको मारता पीटता है या सारा दिन आपकी बेइज्जती करता रहता है, आपको दिमागी पागल कर रखा है उसने। तीसरा, दो साल से बिना वजह से वह अलग रह रहा है। चौथा, आप दोनों हिंदू हैं लेकिन उसने धर्म परिवर्तन कर लिया है। पांचवा, वह सच में पागल हो गया है। छठा, उसने संन्यास ले लिया है। सातवां, वह सात साल से लापता है, पता भी नहीं है कि वह जिंदा भी है कि नहीं। आठवां, उसने कहीं शादी कर ली है। नौवां, उसे कोई छुआछात की बीमारी लगी है। तो आप यह समझें कि ये एक तरफा तलाक इन्हीं आधारों पर मिलेगा और वो भी तब मिलेगा जब इनमें से कोई आधार आपका है और आपको इस आधार को कोर्ट में साबित करना होगा, मतलब प्रूफ करना होगा। अब बात करते हैं कि ये एक तरफा तलाक लंबा क्यों हो जाता है। देखिए, जो क्या होता है कि जब आपने अपने पति पर एक तरफा तलाक की मतलब केस डाला, शुरू किया, तो आपके पति को सम्मन भेजा जाएगा। आपका पति हर डेट पर तो कोर्ट में आएगा, लेकिन वह आपके ऊपर आरोप लगाएगा, मतलब जो वह आरोप लगाता है वह वकील की फाइल में आ जाते हैं, यानी अब उस पर कार्रवाई होगी। फिर बहस में क्या होगा, आप भी अपने पति पर आरोप लगाती हैं तो फिर उस आरोप पर कार्रवाई होगी। इससे क्या होता है, तारीख पर तारीख मिलती जाती है और यह केस लंबा चलता जाता है। तो एक तरफा तलाक लेने के लिए कोर्ट के चक्कर खाते हुए सालों साल निकल जाते हैं और फिर भी कोई गारंटी नहीं होती कि एक तरफा तलाक मिलेगा भी कि नहीं। लेकिन अब एक खबर जो आई है वो यह है कि आज की तारीख में, मतलब अगर आप, मैं आपको आगे बताऊंगी, अगर आप एक तरफा तलाक के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो कितने साल के बाद तीन महीने के अंदर आपको केस का सॉल्यूशन मिल जाएगा। मतलब तीन महीने में ही आपको पता चल जाएगा कि आपका तलाक होगा या नहीं होगा। पहले तो यही नहीं पता होता था कि कोई गारंटी नहीं होती थी कि मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा, लेकिन अब तीन महीने के अंदर पता चल जाएगा कि तलाक होगा या नहीं होगा। अगर हो रहा है तो आपको डिक्री मिल जाएगी और नहीं हो रहा है तो भी एक रास्ता निकल जाएगा कि आगे आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्योंकि आप समझदार हैं, आप अपना फैसला खुद ले सकते हैं। एक तरफा तलाक का केस डालने से उम्र निकलती जाती है, सालों साल धक्के खाने पड़ते हैं, पैसा अलग बर्बाद कर होता है, समय अलग बर्बाद होता है, और यूँ कहूँ कि सब लोगों को पता चल जाता है कि आपने अपने पति के ऊपर केस कर रखा है, क्योंकि कोर्ट में बार बार आपको जाना पड़ता है तो कोई ना कोई मिल ही जाता है। तो जो एक तरफा तलाक केस फाइल करता है वह यह चाहता है कि तलाक का फैसला आ जाए ताकि वह किसी दूसरे से शादी कर ले, चाहे वो पति हो चाहे पत्नी, ठीक है, या ना भी शादी करें तो कम से कम शांति से ज़िंदगी जिएं। और आपको पता है कि ये इंडिया है, शादी के बंधन में पड़ना तो बहुत आसान है, पर इस रिश्ते से निकलना बहुत मुश्किल है। और बिना तलाक के आप दूसरी शादी नहीं कर सकते। अब एक तरफा तलाक मिल जाए तो बहुत अच्छा, आपका केस चल रहा है तो आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं, और अगर नहीं मिल पा रहा है तो आपको पता चल जाता है तीन महीने के अंदर। यानी अब जो खबर वो आई है वो यह है कि अब सालों साल आपको इंतज़ार नहीं करना कि क्या होगा क्या नहीं होगा तलाक का। अगर आप पत्नी हैं, आपने एक तरफा तलाक के लिए केस किया हुआ है, केस चल रहा है, तो अच्छी खबर यह है कि अब आपको सालों साल मतलब इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। अब अब मान लो केस चलते चलते सात साल हो गए हैं, फिर भी तलाक नहीं मिला, तो अब आप क्या कर सकती हैं, अब आप पत्नी हैं, आप हाई कोर्ट जा सकती हैं और जो ट्रायल है उसका पिटीशन एप्लीकेशन फाइल कर सकती हैं कि मैं सात साल से इस कोर्ट में एक तरफा तलाक के लिए जा रही हूँ, पर मुझे एक तरफा तलाक नहीं मिला। फिर हाई कोर्ट इस मामले को गहराई से देखती है, और कि इनका सात साल का समय निकल चुका है, इनका पैसा लग रहा है, समय लग रहा है, नौकरी की छुट्टियां हो रही हैं, अगर कोई आप काम करती हैं तो आपका काम ख़राब होता है, काम ख़राब हो रहा है। तो इन धाराओं को देखते हुए और हाई कोर्ट की तरफ से जहाँ पर divorce का केस चल रहा है, जिस के जिस कोर्ट के अंदर चल रहा है, तो हाई कोर्ट उस कोर्ट को निर्देश देती है कि इस केस को जल्दी से जल्दी यानी तीन महीने के अंदर ख़त्म कर दिया जाए, यानी आपके एक तरफा तलाक का फैसला इनको दे दिया जाए। तो आपको मेरी बात अब समझ आ गई होगी कि अगर आपने एक तरफा तलाक का केस किया हुआ है और उसका फैसला नहीं आ रहा है और आपको कोर्ट के धक्के खाते हुए, पैसा लगाते हुए, समय बर्बाद करते हुए तारीख पे तारीख मिलती रही और उसका कोई फैसला नहीं आ रहा है, तो अब आपको बहुत ज़्यादा भी सात साल इंतज़ार करना पड़ेगा। क्योंकि वहाँ तो सालों साल पहले तो सालों साल निकल जाते थे और कोई गारंटी नहीं होती थी कि उस तलाक मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा। लेकिन अब जो नया फैसला आया है वो यह है कि अब सात साल बाद आप हाई कोर्ट जाकर, जैसे मैंने आपको ही बताया, अपनी पिटीशन एप्लीकेशन फ़ाइल कर सकती हैं और हाई कोर्ट जहाँ भी आपका केस चल रहा है उसको डायरेक्शन देगी और आपको तीन महीने के अंदर अंदर पता चल जाएगा कि आपको तलाक मिल रहा है या नहीं मिल रहा है और आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकेंगी। प्लीज़ इस ek sabak चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है।